नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका हमारे YouTube channel Digital information में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं India post gds vacancy 2023 के बारे में। दोस्तों आपको बता दें कि इंडिया पोस्ट जीडीएस यानी ग्रामीण डाक सेवक की वैकेंसी के तहत चालीस हज़ार आठ सौ नवासी पदों पर भर्ती होनी है, जिसके लिए 27 जनवरी से आवेदन प्रक्रिया को शुरू कर दिया गया है, जिसके लिए आप दोस्तों 16 फरवरी तक आवेदन कर सकते हैं। इसको आप ऑनलाइन ऑफलाइन मोड दोनों मोड से आप अप्लाई कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें, वीडियो को लास्ट तक देखें तभी आपको समझ में आएगा। एंड अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि आगे आने वाली ऐसे ही कंटेंट्स का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को और बताते हैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसको अप्लाई करने का प्रोसेस।
इसमें अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। वेबसाइट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, आप चाहें तो वहां से इसको डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं, या फिर आप क्रोम ब्राउज़र में India post G D S online dot G O V dot in करके सर्च कर लीजिएगा। जैसे ही आप इस वेबसाइट के होम पेज पे आ जाएंगे तो आपको इस तरह के, इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ दोस्तों आपको कैंडिडेट्स कॉर्नर में कुछ ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, आपको अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन, ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके पास इस तरीके के ऑप्शंस आ जाएंगे। आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है एंड इसके बाद यहाँ आपको अपना स्टेट को फिल करके और आपको सबमिट कर देना है। अगर आप इस पोर्टल पे पहली बार आए हैं और आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ दोस्तों आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन मांगी जा रही है जो कि आपको फिल करनी है, जैसे कि यहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है, यहाँ आपको अपना ईमेल एड्रेस फिल करना है। और दोस्तों मोबाइल नंबर फिल करने के बाद सिंपली आपको यहाँ वैलिडेट मोबाइल नंबर पे क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा जो आपको यहाँ पे सबमिट करना होगा। देन आपको ईमेल एड्रेस फिल करके वैलिडेट ईमेल पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके ईमेल एड्रेस पे एक ओटीपी जाएगा, वह आपको यहाँ सबमिट करके वैलिडेट करना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना नेम सबमिट करना है। देन इसके बाद यहाँ आपको अपना फादर या मदर में से किसी एक का नेम सबमिट करना होगा जो आपकी मार्कशीट से मैच करता हो। देन इसके बाद आपको यहाँ पे, अ, कैलेंडर से अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लेना है। देन इसके बाद आपको यहाँ पे मेल एंड फीमेल सेलेक्ट करना है।
इसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कास्ट को सेलेक्ट करना होगा। देन इसके बाद आपको सेलेक्ट सर्कल वाले ऑप्शन में आपको अपने स्टेट को सेलेक्ट करना है। देन इसके बाद आपको अपनी पासिंग ईयर सेलेक्ट करनी है कि आपने हाई स्कूल कौन से ईयर में पास किया है। देन इसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड दिखाई दे रहा होगा। आपको कैप्चा कोड फिल करने के बाद सिंपली सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से पॉपअप की फॉर्म में आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगा, यानी first stage of registration is completed, please continue filling the details for registration. अब इस पे ओके पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके पास सेकंड, इसका जो सेकंड चरण है वह आ जाएगा। इसमें आपको कुछ इन्फॉर्मेशन और फिलअप करनी होगी। इसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से फिर से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ आपको फिर से अपनी इन्फॉर्मेशन को भरना होगा, जैसे कि यहाँ आपको अपना आधार कार्ड फिल करना है। देन इसके बाद आप यहाँ पे आपको 11 नंबर पे दिखा रहा है are you a person with disability. अगर आप किसी तरह की विकलांगता से ग्रसित हैं तो आपको यहाँ पे यस करना है, अदरवाइज आपको नो कर देना है। देन इसके बाद यहाँ आपको language studied in secondary school, आपने हाई स्कूल कौन सी लैंग्वेज में पास किया है वह आपको सेलेक्ट करना है। देन इसके बाद आपको यहाँ पे whether employer N O C, whether employer अगर कहीं आप जॉब करते हैं तो वह आपको इन्फॉर्मेशन देनी है, अदरवाइज नो कर देना है। देन इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना एक फ़ोटो अपलोड करना है। ध्यान रहे हुआ है कि ये जेपीजी की फॉर्म में आपको अपलोड करना है। ये अधिकतम 50 के बी का होना चाहिए। एंड दोस्तों ऐसे ही आपको साइन भी अपलोड करनी है, ये भी जेपीजी की फॉर्म में 20 के बी तक का होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपको अपने फ़ोटो और साइन रिसाइज नहीं करने आते हैं तो आपको ऊपर आई बटन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वह वीडियो आपको कंप्लीट देख लेनी है। उसमें मैंने बताया है कि किस तरह से आप फ्री में अपने फ़ोटो और साइन को ऑनलाइन रिसाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ अपने फ़ोटो और साइन अपलोड कर देने के बाद सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से आपके रजिस्ट्रेशन से संबंधित डिटेल्स निकल के आ जाएगी। आप यहाँ पे अपने सब कुछ अच्छे से चेक कर लीजिएगा कि आपके द्वारा दी गई सभी इन्फॉर्मेशन ठीक है या फिर अगर कुछ गलत लगता है तो उसको करेक्ट कर लीजिए। देन इसके बाद आपको यहाँ पे टिक करके एंड सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप यहाँ पे रजिस्टर्ड हो चुके हैं एंड यहाँ आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ दोस्तों दिया जा रहा है कि your candidate your registration has been complete select successfully. तो दोस्तों यहाँ आपका रजिस्ट्रेशन कम्प्लीटली सक्सेसफुल हो चुका है और आपको यहाँ एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया है जो कि अब आप आपको आप इसको अप्लाई करते वक्त यूज कर पाएंगे। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाने के बाद आपको वापस उसी पेज पे आ जाना है एंड यहाँ आपको दिखाई दे रहा है Stage two apply now, apply पे आपको क्लिक कर देना है। एंड यहाँ अभी आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर प्रोवाइड कराया गया था वही रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। रजिस्ट्रेशन फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। देन सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इस तरह से दोस्तों आपके पास फिर से एक पॉपअप की फॉर्म में एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि OTP send to your registered mobile number. अब दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, यहाँ सिंपली ओके कर देना है। अब इस ओटीपी, जो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आया है, इस ओटीपी को दोस्तों आपको यहाँ पे सबमिट करना है। ओटीपी आपको सबमिट कर देने के बाद यहाँ एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा होगा, इस कैप्चा कोड को आपको यहाँ पे फिल करना है। एंड दोस्तों यहाँ आपको एक नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। देन डिटेल्स अपने आप से यहाँ आपकी डिटेल्स शो होने लगेगी। यहाँ दोस्तों आपको अपना सब कुछ चेक कर लेना है। अब यहाँ आपको अपना एड्रेस डिटेल्स फिल करनी है एंड क्वालिफिकेशन डिटेल्स को आपको फिल करना है। तो यहाँ दोस्तों आप अपना एड्रेस फिल करेंगे, हाउस नंबर, अपार्ट नंबर जो भी है आपको यहाँ पे फिल करना है। यहाँ दोस्तों आपको अपना अपार्टमेंट या हाउस नंबर फिल कर देना है। एंड इसके बाद आपको अपनी स्ट्रीट में स्ट्रीट नंबर्स या फिर स्ट्रीट का नेम वगैरह आपको सबमिट कर देना है। यहाँ विलेज या सिटी का नेम सेलेक्ट करना है, वो सबमिट करना है। यहाँ आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट सबमिट करनी है, देन पिन कोड सबमिट कर देना है। देन इस तरफ आप आएंगे तो यहाँ पे आपको सेम कम्युनिकेशन एड्रेस फिल करना है, जो अभी आपने यहाँ पे सबमिट किया था वही आपको या तो आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं या यहाँ पे आप दोबारा से इसको फिल कर देंगे। देन नीचे क्वालिफिकेशन डिटेल्स की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ आपको अपना बोर्ड सेलेक्ट करना है कि कौन से बोर्ड से आपने दोस्तों हाई स्कूल किया है। एंड इसके बाद आपको बोर्ड सेलेक्ट हो जाने के बाद आपको सिलेक्ट रिजल्ट टाइप, आपको रिजल्ट टाइप में सेलेक्ट करना है। मार्क्स पे आप टिक करेंगे। यहाँ दोस्तों आपको अपने सारे सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेने हैं, जैसे हाई स्कूल में कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आप पे थे, हिंदी जैसे मेरे थे Hindi, English, science, mathematics, social science and painting यानी ड्राइंग। तो मैंने अपने सारे सब्जेक्ट्स को सेलेक्ट कर लिया है। देन आपको हंड्रेड में से कितने कितने मार्क्स मिले थे वह यहाँ पे आपको मेंशन करना होगा। तो इस तरह से दोस्तों आपको अपने किन किन सब्जेक्ट्स में कितने कितने मार्क्स आपको मिले थे आपको यहाँ पे फिल कर देना है। देन इसके बाद यहाँ पे पास्ट वाले ऑप्शन पे आपको टिक कर देना है। एंड इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मैथमेटिक्स, इंग्लिश और बोथ एज एडिशनल सब्जेक्ट्स। इसमें दोस्तों अगर इन सब्जेक्ट्स के अलावा आपके पास कोई वोकेशनल सब्जेक्ट था तो उसको आप टिक कर देंगे, अदरवाइज इसको छोड़ देंगे एंड सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने इस तरह से एक प्रेफरेंस का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ दोस्तों आपको प्रेफरेंस चेक करना है, यानी आप सर्किल अप्लाइंग फॉर यूपी के लिए कर रहे हैं एंड यहाँ सेलेक्ट डिवीज़न अप्लाइंग फॉर, यहाँ पे आपको अपनी डिवीज़न यानी अपनी डिवीज़न सेलेक्ट करना है, यानी कि आप किस स्टेट में काम करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट कर देना है। प्रेफरेंस की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ आपके पास आपकी डिस्ट्रिक्ट से संबंधित आपके जो भी ब्लॉक्स हैं, जहाँ जहाँ आपके पोस्ट ऑफिस हैं, वह सारे यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो आप यहाँ अपना जिस क्षेत्र में या जिस पोस्ट ऑफिस के अंडर में आप काम करना चाहते हैं वह आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ एक्सेल टेन पेजेस दिए हुए हैं, आप यहाँ वन टू थ्री करके नेक्स्ट करके आप अपना जिस पोस्ट ऑफिस में के अंडर में काम करना चाहते हैं वह आपको सेलेक्ट करना होगा। अब यहाँ दोस्तों आपको प्रेफरेंस देना है, यानी कि आप इस वाले, जैसे मैं यहाँ रत्ना के जो कि मेरे सबसे नज़दीकी है तो मैं यहाँ एक सेलेक्ट कर देता हूँ क्योंकि मैं सबसे पहले यहीं काम करना चाहूँगा। देन इसके बाद अगर आप यहाँ पे नहीं हो पाता है तो आप दूसरा प्रेफरेंस दे सकते हैं, यहाँ पे दो दे सकते हैं। एंड इस तरह से आप दोस्तों अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। एंड देन इसके बाद यहाँ आपको declaration I hereby clear that यहाँ पे आपको टिक कर देना है। एंड इसके बाद दोस्तों आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। इस तरह से दोस्तों एप्लीकेशन सबमिटेड सक्सेसफुली लिख के आ जाएगा। और अब आपका जो अप्लाई जो आपने अप्लाई किया था आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुल हो चुका है और इस तरह से आपके सामने कंप्लीट इसकी इंफॉर्मेशन निकल के आ जाएगी। और दोस्तों आप इसको यहाँ से प्रिंट वाले ऑप्शन से इसको प्रिंट करके रख सकते हैं या फिर आप इसको अपने फ़ोन में डॉक्यूमेंट्स में सेव करके कहीं रख लीजिएगा। और दोस्तों इसके इसके बाद जब आप कंप्लीट आपका प्रोसेस हो जाएगा, इसके बाद आपको यहाँ फ़ी पेमेंट पे क्लिक करना है। एंड यहाँ आप दोस्तों अपना वही रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ फिल करेंगे, इसको सबमिट करेंगे तो इस तरह से आपके पास इसकी पेमेंट मेथड्स वगैरह आ जाएंगे। आपको अपना पेमेंट करना होगा। सौ रुपये कुछ इसकी फ़ीस निर्धारित की गई है अदर कैटेगरीज के लिए, बट यहाँ एस सी एस टी के लिए फ़ीस में रियायत दी गई है। तो यहाँ पे दिया जा रहा है कि you are exempted from making fees payment, यानी यहाँ पे फ़ीस पेमेंट के लिए छूट दी जा रही है। तो सिंपली दोस्तों अब यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, अब आपका जो फॉर्म है वह कम्प्लीटली फिल हो चुका है। अब आपको तो दोस्तों इस तरह से आपका जो एप्लीकेशन है वह कम्प्लीटली फाइनली फिलअप हो चुका है। और अब दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे इसका आगे नोटिफिकेशन आ जाएगा, जो भी आगे की कार्रवाई होगी आपको इस पे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड दोस्तों कमेंट करके हमें ये ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।